आमचूर की मीठी चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कप चीनी लिया है। जिस कप से हमने चीनी लिया है, उसी कप से एक कप पानी डालेंगे। नाप एक ही रखिएगा और यहाँ पर आप अपना गैस को ऑन कर दें। धीमी आंच पर चीनी को पिघलने दें। इसको लगातार चलाते रहें। चीनी के डिजॉल्व होते ही इसमें हम एक चम्मच आमचूर पाउडर डालेंगे। तो यहाँ पर ये वाला चम्मच है ना, इसी चम्मच का नाप रखेंगे, जो नॉर्मल वाली चम्मच होती है। एक चम्मच डाल दें। जो छोटा वाला कप होता है चाय का कप, उस कप से हमने चीनी लिया था और उसी कप से पानी लिया था। एक चम्मच अमचूर पाउडर डाला। तो नाप का आप ध्यान रखिएगा। इसके बाद इसमें चाट मसाला थोड़ा सा डालेंगे। इससे हमारी चटनी उसमें अच्छा स्वाद आता है, लेकिन ये ऑप्शनल है, इसके बिना भी बन सकता है। तो यहाँ पर मैं एक तिहाई चम्मच चाट मसाला डाल दूँगी और यहाँ पर मैं थोड़ा सा जीरा पाउडर डालूँगी। जीरा पाउडर और चाट मसाला, ये दोनों का नाप एक ही रखना है। एक तिहाई चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे। जीरा पाउडर से खुशबू भी अच्छी आएगी और चटनी का स्वाद भी बढ़ जाता है। तो अगर आप घर में चटनी बना रहे हैं तो ये सब चीज़ तो डालना बनता है। जीरा का थोड़ा सा पाउडर डाल दें, थोड़ा सा चाट मसाला डाल दें, बस इसको पाँच से सात मिनट तक पका लेना है। चटनी हमारी बन के तैयार है, लेकिन इसका कलर देखने में थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन खाने में इसका स्वाद में कोई भी फ़र्क नहीं आएगा। तो जैसा बाज़ार में चटनी मिलता है ना, थोड़ा सा वो लोग का रेड कलर का होता है तो मैं थोड़ा सा यहाँ पर कलर यूज़ कर रही हूँ। अगर आप घर में छोटे बच्चे के लिए बना रहे हैं तो आप कलर के जगह पर एक चुटकी हल्दी पाउडर डाल दें। एक चुटकी से ज़्यादा नहीं डाला, नहीं तो हल्दी का स्वाद आना शुरू हो जाएगा। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल दें, उससे उसका कलर पीला हो जाएगा, देखने में अच्छा लगेगा और बच्चे भी खुश हो जाएँगे। मुझे यहाँ वीडियो के लिए बनाना है, इसलिए मैं थोड़ा सा कलर डाल रही हूँ, Food colour. अब कलर डालने के बाद इसको दो मिनट पकाना है। यहाँ पर ये हमारी चटनी बन के तैयार है। अब आप अपना गैस को बंद कर दें, मैं भी स्विच ऑफ़ कर देती हूँ। इस चटनी को बनाने में आपको पंद्रह से बीस मिनट लगेंगे। मीठा चटनी बन के तैयार हो जाता है। इसको आप समोसा के साथ ले सकते हैं या जो दही वड़ा बनाते हैं उसके साथ ले सकते हैं। फ्रिज में रख के आप एक सप्ताह तक इसको आराम से यूज करते इसमें अमचूर पाउडर है तो ये जल्दी ख़राब नहीं होता है और इसको अच्छे से पकाने से बहुत लंबे समय तक चलता है। अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।